आज वापिस से आपके लिए लेका आया हूँ स्टांडर्ड ट्वेल कावियर 21-21 बिटा मने पाच्छी जवाब है गुज्याती सब्जेक के अंदर ये लास्ट पोयम है और ये जो पोयम है वो काफी इंपोर्टन है इसमें कम से आपको चार माक का कुशने वाले है इसके अंदर से एक आपकी अच्छे माक्स आपको स्पोर हो सकते है बहुत ही इजी है देखो स्टांडर्ड ट्वेल के अंदर अगा आप ध्यान से देखने जाए तो बहुत ही कम आपके पास पोयम है यानि कि सिफ नाइन पोयम है और चेप्टर जादा है तो अगर आप अगर कोशिश करो तो पोयम को जादा वेटेज मिला है और चेप्टर को कब तो चेप्टर की जगा पोयम को अच्छे तरह से अगर आप लर्न करते हो तो उसके आंसर भी इजी लर्न हो सकते है poem भी easily learn हो सकते है and उसके अंदर से जो 25 mark का पूछा जा रहा है उसका भी आपको काफी अच्छा benefit हो सकता है so इसी में से एक हमारी poem है that is poem number 21, standard 12 गुज्याती, बेटा, मुने पाच्छी जवादे now ये जो कवीता है उसकी कवीत्री उसका नामे उमा महेश्वरन ये एक South Indian है and ये जो हमारी poem आई गुज्याती के अंदर ये हमें translation करके नीता रमया नाम जी के एक लेडी ने हमें दिया है साइध प्रकार इसका है उर्मी काविय and इसका भाव क्या बताते है के मानवी कुद्रती वातान मा रेवा माटे टेवा एलोच है तो तेने शेहरी जीवन मा बलने कितने भी सुख सम्रुद्धी प्राप्त हो पर फिर भी उसको सुख सम्रुद्धी के अंदर भी वैभो वाला भोतिक वाला सुख सम्रुद्धी के अंदर भी वो अकडामन फिल करता है उसको ऐसा लगता है कि शायद मैं इसके लिए नहीं हूँ और वही जब इनसान को आजादी मिलता है तो प्रकुति की गोद में जाता है और प्रकुति की गोद याने कि समंदर का गिनारा पहाड नदी या फिर कह सकते हैं हमारा प्यारा सा गाओ तो यहां पर एक लड़का है जो अपनी मा को शहर में लेकर आया है और वो जो मा है उसको बार-बार याद आ रहा है अपना गाओ एन वो यहाँ पर क्या बताना चाहते हैं सबसे पहले थोड़ा सा जानकारी लेंगे उम्मा महेश्वरण जिनके उपए क्या बताते हैं उम्मा महेश्वरण जी कवियत्री के बारे में के उम्मा महेश्वरण का जन्म हुआ मदरास के अंदर अभ्यास और उचेर उसका हुआ है जबलपूर में एमेक तक उसने नागपूर में पढ़ाय की और बहुत ही अच्छे कवियत्री एक अच्छे लेखक शर्षोदक रिसर्च फिल्में ते उसका अच्छा टाम किया और हमारे फर्स साइन्टिस्ट जिसको नॉबल प्राइज मिला याट इस सीवी रमन उसका उसने जिवन चरित्र मलब और्टोबाइगराफी लिखी हुई है उसके महान काविय रशना के अंदर से आज की ये जो काविया है वो आपके सामने है बताते हैं 21 बेटा मने 5 ही जवादे उसकी दूसरी जो बुक्स है उसका नाम है त्रिशंकु एंड पोएट्री आपको लर्न करने में बहुत ही इजी पड़ेगा शुरुवात करते हैं 21 के उपर के जो मा है वो शहर में आ चुकी है एंड शहर में आने के बाद उसको जो परेशानी हो रही है तो उससे शुरुवात की के कोने खबर केवी जग्या है कोने खबर केवी जग्या है तुमने लई आवियो छे बेटा अहीं बधीज बारियो हमेशा बंद रखाए छे एक मा जो है अपनी शहरी जीवन से शहरी वातावरण से तंग आकर उसका संस्कुति उसका कल्चर उसका रहन सैन उसके तंग आकर वो बेटे को कहती है कि कोने खबर बेटा कि तू कौन सी जगा पर मु हमेशा बंद रखी जाती है आगे बताया गया है और आगले बारने हमेशा ताडू वासी हो एचे मुलब ताला लगाया जाता है हमारे गाहों के अंदर तो हमेशा कंपाउंड के अंदर सत्से बहले रंगुली ड्रू की जाती है और बार की साइड में होता है स्वागत करने वाला एक सिंबोल और उसके पास लिखते हैं हम भले पधार्या उम्रा होता है जिसको हम कहते हैं डो स्टेप जो होता है जिसको हम दहलीज कहते हैं तो वहां पर हमेशा रंगोली ड्रो की जाती है पर तो ओ शायद यहां पर शहरों में नहीं होता है तो ले केता है कि आंगले बारणें हमिशा ताडू वासी होएँ छे भले पधार या केहवा माते उम्रा मा कोई रंगोडी नथी आवी जग्याए तुमने बेटा लए आगयो छे आगे बताते हैं, के लक्षमी जी, लक्षमी जी क्या थी पदारे बेटा, जा एनी एज हवा गोल गोल फरती होई त्यां, लक्षमी जी पदार्वा किया रे परवा करे, तू कहे बेटा जे लक्ष्मी जी कमर्णी उपर विराज मान चे आदी कार्णा दूदना समुद्र मा जे लक्ष्मी जीनो वास चे जे देवनी पत्नी चे तुश्यू एम धारे चे के डब्बा मा अने बरप मा संग्रेलू त्रवन दिवस मुझे वासी चे एक यारे आरोक्षे एक यारे जम्षे तो ये जो समुद्र बताया गया है दिस दूद का समुद्र कहते है देव विश्णु भगवान को बताया गया है कि जो विश्णु भगवान की पत्मी है हमारे लक्ष्मी माता उसके बारें बताया गया है कि जादतर साउत में इस तरह से होता है कि जो भी घर की गुरूही ही होती है वो हमेशा सुबह नाधो के तयार होने के बार अपने घर के कंपाउंड के अंदर हमेशा रंगोली ड्रो करती है और ये हमने शाविश करती है कि जू देवी देवता है मेरे घर में आए और मुझे अपने आशिरवात दे और मुझे अच्छा जीवन बदान करे और तू वहाँ पर कहां से आएगी? कैसे? क्योंकि तू शू उधा रहे छे? एम छे कि डब्बा मां अने बरपनू संग्रेलू तरण तरण दिवसनू वासी खावानू ए आरोक शे? जो वासी काना है जिसको अब माखी, मच्छ, जो फ्रोजन किया हुआ अमारा खोरा, जो भोजन है क्या वो वासी खावा माटे बेटा वो भगवान आएंगे? तने सारी रिते ठेकाणे पड़ेलो जोयो छे एती थुड़ी मनने शांती थाए, हम बाग एचे के तने सारी रिते ठेकाणों पड़ेलो जोय, अने सारू लागे चे पर बालकों अने पत्नी आप बदूज छे, पर ए सिवाई ने मुश्केली कहे चे के बालकों ने आप पत्नी बदूज छे, पर जोके तारी पत्नी कोई अन्य पुरुष्णों हाद पकड़े त्यारे, मारा उभात है जाये चे रुवाडा रुवाडा मलते है गुस्बम, रौंटे, उसको घुस्बम कहते है कि अगर कोई खराब चीज हो रही है, कुछ गलत चीज हो रही है, कुछ असन्सकारी बाते होती है, तूँ वो गाउं की सन्सकारी मा केती है कि मेरे रौंटे खडए हो जाते है, पर्ण हू राजी चो, बे अने तारी पतनी अन्य पुरुष्णा हाथ पकड़े ये कोई हमारे संसकार की बात नहीं है वो आप आसाने से यहां पर ये पिच्चेज में देख सकते हो आगे बताया गया है कि तारु आ नानकडू रूपकडू घर तारी आकार तारु आ बधूज जुवा माटे आ वासी मारा श्वासमा लेवाती नथी आ गयकालनी रसोईनी हवा आ मारा मगजमा मारा रदैमा मारा श्वासमा मात्र गूल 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 फरियाज करे चे पिटा रसोई तो रूज करवानी बाबत चे मात्र रैवारे करवानी बाबत नथी अने पिटा रसोई तो धंदमाटनों राई नो तडड़ाद और जमन मा सोडम लावे यह हवाने गंदवी मारे नहीं यहने तो सोडम आ पेचे खुश्बू आ पेचे तो हमारे गाउं के अंदर जो चुले के उपर हरोज जो ताजा खाना बनता है गर्मा गरम रोटी बनती है कितने सारे मसाले होते हैं उसमें आतारी बद्धीज वारियो खोली नाग बेटा मने तो जीवनत वस्तु और ध्वनी सामड़वानी टेव छे सवारे पंखी नो और रात्रे वरसाद नो फर्नेस फैन नो घरगराट तो नहीं जो फर्नेस फैन होता है हमारे कीचनों के अंदर होता है इस तरह से कीचन मलब त आती है ऐसी के अंदर से ठंडी-ठंडी हवा आती है हमारे जो खिड़किया जाताता तर बंद रखते है पध्शी अकर Czy कहती है कि खिड़किया खोल डे ये पंखी के आवाज मुझे सुनने दे बारिश की मुदू के आवाज सुनने दे ये मुझे वाश्यम शिन का वश्यम का आवाज नहीं एक फरनेस फैन का घरगराट नहीं मुझे इसमें कभी भी मज़ा नहीं आया है और नहीं कभी आएगा इसलिए यहां पर मा जो है वो बेटे को समझा रही है क्या बद्रीज वारी ओखोली नाग बेटा मने पाची जवादे मने पाची जवादे सुरिया ने ह हवा तरफ भले गामडा नी अंदर हवा छे परसेव छे माखी छे आ बदूच छे पड़ा नी साथे आ असंसकार आ वासी हवा आ वासी जम्वा नू एतो क्यारेज नती आथी मा अहिया केवा मागे छे किवने शहरी वातावन करता गामडा नू वातावन वधारे सारों संसकृति के बारे में गामडा मां बारी बार्णा खुला रखाए छे जेती सुरदना केरिनों और ताजी हवा सहलाई थी मड़े नगर के अंदर बारी बार्णा बंद रखाए छे हवा तेज अने सुरिय प्रकाश नी अवर्जवर नती थती इसलिए हम बहुं सारे शहरों म लगा दिये जाते हैं और वहां पर जो अंदर प्रकाश आना होता है उसके जगा बड़ी बड़ी हैलोजन लाइट लगाए जाती है और ठंडी अवा देता है एसी और फर्नेस में फालतु का आवाज देता है उम्रानी अंदर यानि कि उम्र के अंदर आंगना मां रंगोली प पूराती नथी फर्नेस फेन वाशिंग मशीन एर कंडिशन इसके जो गंदी आवाज है वो सुनने को मिलता है वहां पर रोज ताजी रसोई बनती है ताजी खवाये छे प्लास्टिक स्वादिश्ट मसाला ने वगार मों महक उसकी लिजजत की अलगी मजा उती है जबकि य पूता का पणानों एसास वहां पर अपने लोग होते है निकटता होती है एक चौकस प्रकार के व्यक्ति वहां पर रहते हैं और उन सब के बीच में एक लक्ष्मन ड्रेका भी होती है जबकि यहां पर कोई भी पुरुष कोई बिस्त्री का हाथ पकड़ता है कोई बिस्त्र सूरिय, हवा, परसेव, माकी आ बद्धू स्विकार आये छे चरहियां बद्धीज बारीवाना बंध रखाये छे अने आ बद्धास जिवस्तु ने बार रखाये छे आम ग्राम्निय संस्कुती और नगर संस्कुती की कंपरिजम हुई है शोट आंसर देखते हैं बाने शी टेव छे तो बाने जीवन त्वस्तु ना ध्वनी सांबलवानी टेव छे बाने शू मंजूर छे गामडानों परसेव औने माकी मंजूर छे बानों श्वास शाथी रुन्धाये छे करनी बधीज बारी बाणां बंध राखी होआ थी तेनो स्वा स्वरुन्धाय रहिए हो छे बारी खुलवानु शाथी कहे चे, बारी मा थी सुर्यानो प्रकाश अनो तड़को वातावनी मेहे कने हुआ घरमा प्रवेशे तितला माटे बाप बारी खुलवानु कहे चे लक्ष्मिजीन वस्वाट क्या चे? लक्ष्मिजीन वस्वाट कमलना आसन पर चे, डूधना सम्मुद्र मा चे, अने ते सामान्य व्यक्ति न थी, ते तो भगवान विश्णुनी नजिक वस्वाट लगे भगवान विश्णुनी पक्नी चे अच्छा, कवी आंगणामा रंगोली पूरवानु शू कारण जनावेचे? तो कहेचे, कमेशे आपणा संस्कार मा चे, मात्रु देव भव, पित्रु देव भव, आचार्य देव भव, अने आचार्य दिवाईर पच्छी आवेचे, अतिति देव भव अतितिने आपणें, अमेशा, भले पदार्या, एम कहीने स्वागत कराया एतला माटे, आंगणामा रंगोली पूराएचे, घरना आंगणामा शूमेशा होईचे? तो घरना आंगणामा अमेशा तालू वाद स्वरू होईचे, बारणामा, अने ए शहरी जिवन माँचे, ज दब्बा मा संग्रेलू छे, लक्ष्मी जी केवीरिते खावनू नहीं आरोगे, लक्ष्मी जी डब्बा ना बरफ्त मा संग्रलू त्रण दिवस्नु वासी क्यारे आरोक्षे नहीं, बाना रुवाडा क्यारे उभा थेई जाये छे, बानो दिक्रो अन्य पुरुष्णी पत् आइना बेटाने क्या जवा देवानु कहे चे, बात इना बेटाने किये बने सूरज तरफ लई जा, बने गामड़ा तरफ लई जा। चैंडे विए फिर दार के लें किसके बारे में इंट्रोड़क्षन देंगे तो तो जो हुमारे लेखी का है ऊसके बार में सारी जानकारी दूख उसका साहित प्रिकार बताव, कौन कोन से भुक लिखी है और इसके अंदर क्या भाव बताना चाटे है ये लिखने के बाद आप point wise कर सकते हूँ की कभी काविय के अंदर क्या बताना चाटे है ग्रामिय जीवन बताना चाहते हैं, सहत सोभा बताना चाहते हैं, ग्रामिय जीवन और नगर जीवन की अलग-अलग बातों की बताना चाहते हैं, घर के अंदर का जो उपकरण है, उसमें एर कंडिशन है, फरनेस फैन है, ये सारी चीजों के इसके अंदर इस्तमाल करने की बा हमारे उमा महेश्वरन है और यह उसकी बुक्स है there is mangoes on the maple tree यह cycle on the moon सीवी रमन के पर उसने लिखा हुआ है और यह जो है हम आपके लिए मानते है आभार यानिके thank you very much अगर आपको कोई भी परका का doubts है problems है तो मैं आपको और मदद कर सकता हूँ इसके लिए पूरी कोशिश करूँगा आपका मित्रा आपका दोस्ता आपका गुरू मैं अंद्र योशी धन्यवार